Hey guys, very good evening. स्वागत करते हैं आप सभी का Adda247 पर। और आज आपके लिए फिर से एक बार स्पेशल सेशन लेकर के आया हूँ। गाइस जल्दी जल्दी जुड़ जाओ, ठीक है। प्रमोद आप जुड़ गए हो, रेगुलर आप आते हो बैच में, वेरी गुड। और गाइस फटाफट लोगों को जोड़ना शुरू करो, जल्दी से जुड़ जाओ। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, संडे की भी न्यूज़ है कुछ, और आज की भी पूरे दिन की बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो फटाफट सब लोग जुड़ना शुरू हो जाओ और आज का सेशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है गाइज। सो, आज के सेशन में हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं ये हम आपको एक बार बताएंगे, लेकिन पहले एक बार फिर से मैं अभिषेक गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं Adda247 पर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और current affairs prime time में आज हम सेशन करेंगे। 21 जुलाई की जो लेटेस्ट खबरें आज पूरे दिन निकली हैं उनके बारे में बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि UPSC एंड State PSC का चैनल शेड्यूल लगा दिया गया। 22 तारीख से ये चैनल शुरू हो जाएगा, जिसमें सुबह 8 बजे मैं क्लास लूंगा। तो सभी लोग फटाफट इस चैनल पे जुड़िएगा जरूर। इस चैनल का लिंक लगा हुआ डिस्क्रिप्शन में, अगर आप डिस्क्रिप्शन देख रहे होंगे तो इस चैनल का लिंक लगा होगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। UPSC की, State PSC की, स्टेट कंपटीशन से रिलेटेड अदर क्लासेस सारी अब यहीं पर चलने वाली हैं, सारी क्लासेस यहीं पर होंगी। एक से एक बेहतरीन फैकल्टीज हैं जो आपको UPSC, State PSC और स्टेट के अदर जो एग्जाम होते हैं उनकी प्रिपरेशन आप सबको कराते जाएंगे, ठीक है ना गाइस। तो ये इसका शेड्यूल है UPSC का। मेरी क्लास जो होगी वो रोज सुबह 8 बजे होगी, ये शेड्यूल मैं कल बता भी चुका हूँ। तो गाइस जो मेरी क्लास है वो रोज सुबह 8 बजे होगी, करंट अफेयर की क्लास है। फिर UPSC के जीएस की क्लास होगी, फिर UPSC के सीसैट की क्लास होगी, फिर बिहार पीसीएस और झारखंड पीसीएस की क्लास होगी, फिर यूपी पीसीएस की क्लास होगी, उसके बाद स्टेट पीसीएस हिंदी यानी जो सारे एग्जाम में हिंदी आती है उनकी क्लासेज होंगी। जोड़ना शुरू करो लोगों को फटाफट यार, फटाफट सब लोग जुड़ते चले जाओ, ठीक है। और अपने कमेंट डालते जाओ जिससे पता चलता चला जाए, ठीक है। और देखिए 1 बजे स्टेट पीसीएस की क्लास होगी, उत्तराखंड ट्रिपल एससी की क्लास 3 बजे है, एमपी व्यापम की क्लास 4 बजे होगी, 6 बजे लेखपाल की क्लास होगी। 5800 लेखपाल की वैकेंसी यूपी में आ रही है, नोटिफिकेशन आने वाला है, डिटेल्स आ चुकी है पेपर में, सरकार ने अप्रूव कर दिया, बहुत जल्दी ये वैकेंसी आने वाली है। और 7 बजे पंजाब पटवारी की क्लासेस चलेंगी। इस तरीके से एक शेड्यूल है जिसमें मेरी जो क्लास है वो सुबह 8 बजे रोज करंट अफेयर आएगी। चैनल का नाम है UPSC एंड State PSC, इसका लिंक नीचे दिया गया है, सभी लोग कृपया लिंक देख लेना भाई, ठीक है। चलो भाई, तो आज के टॉपिक में हम लोग क्या-क्या करेंगे ये एक बार मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आज जो, आज जो टॉपिक होने जा रहे हैं उन टॉपिक्स में आज हम लोग क्या-क्या करेंगे, ठीक है। तो कौन-कौन जुड़ चुका है? प्रमोद जुड़ चुके हैं, रोहित जुड़ चुके हैं, ऐश्वर्या जुड़ चुकी है, विकास जुड़ चुके हैं और रोहित जुड़ चुके हैं। Thanks for this session, okay thank you Rohit. तो रोहित आओ चलो स्टार्ट करते हैं सेशन आज का। मैं आज के सेशन में आपको बता दूं कि हम लोग क्या-क्या करने जा रहे हैं। देखो एक तो 21 जुलाई का एक हम सेशन करेंगे। बस एक चीज़ ध्यान रखना कि UPSC और State PSC जो चैनल हम लोगों ने स्टार्ट किया है इसमें सुबह 8 बजे मेरी क्लास होगी, 8 ए एम पर मैं क्लास लूंगा, ठीक है। तो पूरी करंट अफेयर द हिंदू से, इकोनॉमिक टाइम्स से रिलेटेड, और योजना से रिलेटेड, कुरुक्षेत्र से रिलेटेड और एनसीईआरटी बेस करते हुए बहुत सी चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो आने वाले टाइम में ये सेशन में आप लोगों का ज़बरदस्त तरीके से वेलकम करेंगे। स्वीटी हेलो, ठीक है, तो आ जाओ भाई। आज, आज देखो एक तो पूरा करंट अफेयर हम करेंगे, इसके साथ साथ कुछ इंटरनेशनल न्यूज़ मैं लेके आया हूँ, अंतर्राष्ट्रीय खबरें लेकर के आया हूँ जिन पे हम बात करेंगे जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड है। क्लियर एवरीवन? तो चलो जल्दी से शुरू करते हैं। और एक चीज़ और बता दें कि UPSC का ये सक्सेस प्रीलिम्स बैच शुरू हो गया है, केवल अट्ठाईस उनतीस सौ रुपये में मिल रहा है। चार अक्टूबर को एग्जाम है और अरविंद कुमार भी जुड़ चुके हैं, ठीक है, okay, thank you guys. So UPSC का जो सक्सेस बैच है ये चार अक्टूबर, ये नौ जुलाई से शुरू हो चुका है, चार अक्टूबर को पेपर है, तो जिनका पेपर है वो सभी ध्यान रखें। ये क्लास भी रहेगी सर या सिर्फ आठ ए एम पर ही होगी? ये क्लास नहीं होगी प्रमोद, ये वाली क्लास अब नहीं होगी रात में दस बजे, आठ ए एम पे ही मेरी क्लास चलेगी, रोज सुबह आठ बजे ही मेरी क्लास चलेगी। थोड़ा सा जल्दी उठना, साथ में जुड़ना, बहुत मजा आएगा, बेहतरीन खबरें लेके आऊंगा। उस दिन द, द हिंदू जो न्यूज़पेपर है वो चार बजे सुबह ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाता है, उसमें से भी एक से एक टॉप क्लास न्यूज़ आपके लिए लेके आऊँगा। तो एक परफेक्ट सेशन होगा जो आपको State PSC के लिए और क्या नाम है UPSC के लिए और अदर एग्जाम के लिए बहुत यूजफुल होगा, तो उस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। लकी गुप्ता जुड़ गए हैं, ठीक है, चलो भाई। तो ये जो UPSC का सक्सेस बैच है बहुत ही टॉप क्लास का बैच है, मैं आपको बता रहा हूँ। रविंद्र आईएएस की टॉप क्लास फैकल्टी पढ़ा रही है, तो जिनको भी रिक्वायरमेंट है वो इसको लेंगे जरूर, ठीक है। ओके गाइस, चलो आगे बढ़ते हैं। और एक यूपी ट्रिपल एस सी का चकबंदी लेखपाल, जैसा कि मैंने बताया लेखपाल का बैच भी स्टार्ट हो रहा है हम लोगों का, पाँच अगस्त से शुरू होगा। और लेखपाल के जो ये जो फैकल्टीज आपको दिख रहे हैं, चाहे संजय सर हो, चाहे यज्ञ सर हो, चाहे जीवेश सर हो, टॉप क्लास फैकल्टी है जो आपको चकबंदी लेखपाल की पूरी तैयारी करवाएंगे। तो चलो गाइज आज के पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। चलो जल्दी से आंसर देना शुरू करो। विकास गुप्ता ने पूछा है UPSC की आईएएस क्लास कब से होनी है सर? बता तो दिया मैंने, बाईस अक्टूबर से सुबह नौ आठ बजे से शुरू हो जाएगा सेशन। पहले करंट अफेयर होगा, फिर नौ बजे UPSC की क्लास होगी, फिर दस बजे सीसैट की क्लास होगी। तो जिनको UPSC का नॉलेज नहीं, जिन्होंने जिंदगी में आईएएस बनने का सपना देखा है, वो लोग सभी लोग हमारे साथ जुड़े और ये चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, UPSC and state PSC अड्डा। तो इस चैनल को जैसे ही आप लोग सब्सक्राइब करेंगे आप हम लोगों के साथ जुड़ जाएंगे, ठीक है गाइज। तो चलो क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, Consider the following statement. The Indian Institute of Technology IIT and Madras backed startup Modulus Housing has developed a mobile hospital unit. The new portable facility known as Medicab. Medicab detect, identify, screen, isolate and treat the coronavirus patient in the local community in these portable micro, जो माइक्रो स्ट्रक्चर बना होगा उसके ऊपर। फाइंड आउट द स्टेटमेंट. कथनों पर फिर से एक बार ध्यान दीजिए। निम्नलिखित चैनल का नाम क्या होगा? चैनल का नाम क्या होगा? आईआईटी मद्रास मेडिकैब। ये चलो ठीक है, ये शिखा ने पूछा है चैनल का नाम क्या होगा, तो मैं देखो लिखे दे रहा हूँ, कमेंट डाल रहा हूँ मैं अपनी आईडी से, UPSC एंड मैं मोबाइल लिया हुआ हूँ, मैं कमेंट डाल दे रहा हूँ इसके ऊपर, ठीक है। UPSC सॉरी आधा ही गया है, मैं आपको भेज रहा हूँ। UPSC and state PSC अड्डा, क्या नाम है इसका? UPSC, इसमें चैनल का लिंक लगा है, आप सब्सक्राइब कर लीजिए उसको, ठीक है। UPSC and State PSC Adda247, ठीक है। देखो मैंने लिंक डाल दिया शिखा, ठीक है, नीचे देखो मैंने लिख के भेज दिया है। D all are true, Pramod ने आंसर दिया है डी ऑल आर ट्रू, ठीक है। देखो अब इसके बारे में मैं तुम लोगों को समझा दूं पहले कि ये क्वेश्चन है क्या और कहना क्या चाह रहा है कि आईआईटी जो मद्रास है उसने एक, हाँ लकी ने भी आंसर डी दिया हुआ है, ठीक है। तो आईआईटी मद्रास जो है इसने क्या किया है, एक कैब बनाई है। कैब में क्या किया इन्होंने, ये एक मोबाइल कैब है, इस कैब में क्या किया इन्होंने, तीन चार बेड बना दिए हैं, ठीक है। इसमें पूरा आइसोलेशन का पूरा सिस्टम रखा है। तो जैसे ही इनको पता चलता है कि यहाँ कोविड नाइन्टीन का पेशेंट है तो चार लोग मिलकर के दो घंटे में आपकी गली के अंदर ही हॉस्पिटल खड़ा कर देते हैं। इस वैन के अंदर पूरा हॉस्पिटल तैयार कर देते हैं। सारी फैसिलिटी से ये लैब है। और ये जो हम आपको बता दें, ये आईआईटी मद्रास ने एक स्टार्टअप स्टार्ट किया था, स्टार्टअप शुरू किया था मॉडुलस हाउसिंग। मॉडुलस हाउसिंग बता सकता है कोई किस ईयर में स्टार्ट किया था? मैं आप सबको बता देता हूँ कि दो हज़ार अट्ठारह में ये स्टार्ट किया था, ठीक है। दो हज़ार अट्ठारह में मॉडुलस हाउसिंग को ये स्टार्ट किया था। नई पोर्टेबल सुविधा को मेडिकैब कहते हैं। इसको किस नाम से जाना जा रहा है? मेडिकैब के नाम से जाना जा रहा है। मेडिकैब इन पोर्टेबल माइक्रो स्ट्रक्चर्स स्थानीय समुदाय को कोरोना वायरस रोगियों का पता लगाता है, उनकी पहचान करता है, उन्हें अलग करता है और उनका इलाज करता है। तो इसके ऑल आर ट्रू है। जिन्हों जिन्होंने ऑल आर ट्रू आंसर दिया है उन सबका आंसर सही है, ठीक है। चलो गाइस नेक्स्ट क्लास पे आ जाते हैं। Consider the following statement. G twenty finance minister meeting chaired by France, यानी अभी जी ट्वेंटी की जो मीटिंग है उसे फ्रांस ने चेयर्ड किया है। The meeting was focused on micro economy, capital flows, cross border payment, change from the LIBOR and other issues, ठीक है, ओके। इसके बाद आ जाओ, the G twenty action plan reflect the collective commitments to tackle the COVID nineteen. Covid में सी होगा, यहाँ पर क्या आ गया कॉपी करने में, COVID nineteen epidemic. The meetings took place through video conferencing, यानी कि फ्रांस की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों की बैठक हुई। बैठक में बृहद अर्थव्यवस्था, पूंजी प्रवाह, सीमा पार भुगतान, लिबोर से परिवर्तन और अन्य मुद्दों पर ध्यान केंद्रित किया गया। जी ट्वेंटी कार्य योजना कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के लिए सामूहिक प्रतिबद्धता को दर्शाती थी या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुआ। बताइए कौन सा आंसर सही? Only one and two, only one two three, one two three या ऑल ऑफ द एबव, कौन सा आंसर सही होगा बताओ भाई। अरविंद जी पूछो बीपीएससी का क्लास कब चलेगा? बीपीएससी का क्लास चलेगा, देखो शेड्यूल लगा दिया है, इस अभी आपको पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ में चेक कर लेना कब लगेगा, ठीक है। Chaired by Saudi Arab, very good Pramod, Saudi Arab chaired करेगा इसको, बिल्कुल सही है। इसका आंसर आपने सी बताया है, दो तीन चार ट्रू है, पहला रॉन्ग है, ठीक है। और बताओ कोई आंसर बताओ भाई फटाफट, और कोई आंसर बता रहा है इसका?
ठीक है, बिल्कुल सही बात है, यह फ्रांस की अध्यक्षता में नहीं हुआ है, यह सऊदी अरब की अध्यक्षता में हुआ है। इसको सऊदी अरब ने अध्यक्षता की है इसकी, ठीक है। और इसमें इकोनॉमी और पूंजी प्रवाह, सीमा पार भुगतान, लिबोर, लिबोर बता सकता है कोई? लंदन इंटरबैंक ऑफर रेट क्या होता है? What is London interbank offer rate? Sir last year student exam के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं है? मैं समझ नहीं पाया आपकी बात तेजस्वी जी, आपकी बात नहीं समझ पाया। Sir last year student exam के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? आप क्लियर कर दो फिर मैं बताता हूँ, ठीक है। विकास का आंसर है टू थ्री फोर, बिल्कुल सही है। आप सबने जो आंसर दिया है उसका आंसर बिल्कुल सी एकदम सही आंसर है। टू थ्री और फोर इसका आंसर होगा। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर देखो पहली चीज तो बैठक में इन सारी चीजों पर लिबोर क्या होता है? London interbank offer rate होता है। क्या होता है ये? London interbank offer rate होता है, ऑफर रेट होता है। लंदन के सोलह बड़े बैंक, समझ लो जरा लिबोर क्या होता है, मैं आपको बता दूं। लंदन के सोलह बड़े बैंक ये क्या करते हैं, एक रेट बनाते हैं कि भाई ये ये पैसा जो हम मार्केट में दे रहे हैं इसके ऊपर इंटरेस्ट रेट ये होगा। इंटरेस्ट रेट ये लोग डिसाइड करते हैं कि भाई इंटरेस्ट रेट ये होगा। तो सोलह बैंक जो होते हैं वो बीबीए, बीबीए एक संस्था है जिसका नाम है ब्रिटिश बैंकर एसोसिएशन। क्या नाम है बीबीए का? ब्रिटिश बैंकर, या समझ लो इसको लिबोर को, आपके एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन। ब्रिटिश बैंकर एसोसिएशन होता है, ये सोलह बैंक अपने रेट दे देते हैं कि भाई कोई कहता है भैया टेन पॉइंट फाइव होगा, कोई कहता है इलेवन होगा, इस हिसाब से सोलह बैंक रेट दे देते हैं। बीबीए क्या करता है, ये सोलह डाटा इसके पास आ गया। बीबीए क्या करता है, चार सबसे बड़े डाटे और चार सबसे छोटे डाटा इनको इनको हटा देता है इसमें से, और जो बीच के आठ डेटा बचा इनका एवरेज निकालता है, और एवरेज निकाल करके जो रेशियो आता है, जो एवरेज आता है, उसी एवरेज को वो लिबोर के रेट के रूप में कंफर्म कर देता है। और लिबोर सिर्फ लंदन में नहीं चलता, पूरे यूरोप में लिबोर रेट के हिसाब से इकॉनमी चलती है, और पूरे लंदन नहीं यूएसए भी लिबोर रेट के बेस पे ही चलता है, तो लाइबर के बेस पे ही चलता है। Sir LIBOR is now change to MIBOR. MIBOR नहीं है, मिबोर अलग है। मिबोर जो है मुंबई इंटरबैंक ऑफर रेट है, मिबोर अलग चीज़ है। मिबोर में मुंबई और यहाँ पर आईबीए काम करता है। कौन काम करता है इसके लिए? आईबीए काम करता है। इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन है वो मिबोर के लिए काम करती है, और लिबोर जो है वो आपका London interbank offer rate है, ठीक है ना। ये बिल्कुल, इसको बिल्कुल क्लियर कर लीजिए आप। It use for world wide, बिल्कुल सुमन शिखा, इसको वर्ल्ड वाइड ही यूज किया जाता है, ठीक है गाइस। तो आंसर आपने क्या दिया भाई? हाँ टू थ्री फोर दिया, बिल्कुल सही आंसर। बाकी डिटेल्स मैंने यहाँ दे दी, एक बार आप लोग जब पीडीएफ मिल जाए तो पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलो देखो बड़ा बढ़िया क्वेश्चन आ गया, बहुत आसान क्वेश्चन और बहुत बढ़िया question. In order to contribute to the treatment of the COVID nineteen, health minister Harshvardhan launch the plasma donation campaign, which option is are true? कौन सा ऑप्शन सही है? Due to lockdown over last year student same six exam और डिले हो गया है, हम आईबीपीएस आरआरबी के एग्जाम टू जीरो टू जीरो के लिए अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो, क्यों नहीं अप्लाई कर सकते हो यार, ठीक है।
ठीक है भाई, thank you Priyanshu. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर बताओ जल्दी से। कोविड 19 के उपचार में योगदान करने के लिए स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने प्लाज्मा दान अभियान शुरू किया है, इस संबंध में कौन सा विकल्प सही है? इसे भारतीय रेलवे के सहयोग से लॉन्च किया गया, पहला क्वेश्चन, पहला स्टेटमेंट जो इसमें दिया गया है, इसे भारतीय रेलवे के सहयोग से लॉन्च किया गया है। इससे दिल्ली में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स में लॉन्च किया गया है। बताओ भाई क्या आंसर होगा इसका, जल्दी से आंसर बताओ, बताओ भाई क्या आंसर होगा इसमें। ओनली टू करेक्ट, ठीक है, प्रमोद ने आंसर दिया ओनली टू करेक्ट, केवल दूसरा करेक्ट है। और बताओ बाकी लोग इसका आंसर बताओ। प्रमोद कह रहे हैं ओनली टू करेक्ट है, रोहित ने भी बोला ओनली टू करेक्ट है। यार फटाफट सेशन अगर अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक करो, शेयर करो, ठीक है ना। चलो only two, only two, only two, बहुत से लोगों ने। Association of Delhi police two is correct, okay, B answer, Shikha ने भी बी दिया है, बी दिया है, सबने बी दिया, यही आंसर सही है, बिल्कुल सही कह रहे हो। आपको बता दें कि ये जो देख लो, इसे भारतीय रेलवे के सहयोग से नहीं शुरू किया गया है, इसे दिल्ली पुलिस के सहयोग से शुरू किया गया है। किसके सहयोग से शुरू किया गया है? दिल्ली पुलिस के सहयोग से इसको शुरू किया गया है, ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। यानी प्लाज्मा, देखो प्लाज्मा एक टेक्निक है, कोविड, जैसे कोविड नाइन्टीन है, इसमें क्या होता है, जिस व्यक्ति को कोविड नाइन्टीन हो चुका है, कोविड नाइन्टीन जिसे हो चुका है, फिर क्या होता है, एंटीबॉडी डेवलप हो जाती है, एक इंसान के अंदर टी सेल बन जाते हैं, एंटीबॉडी डेवलप हो जाती है। तो जब वो ब्लड के, ब्लड के देखिए अपने डिफरेंट डिफरेंट पार्ट होते हैं, अगर ब्लड की बात करें तो ब्लड के डिफरेंट पार्ट होते हैं, आपको पता है आरबीसी होता है, डब्ल्यूबीसी होता है, प्लेटलेट्स होता है और प्लाज्मा होता है। ये ब्लड के पार्ट्स होते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स और प्लाज्मा। तो ये जो प्लाज्मा होता है, अगर प्लाज्मा डोनेट किया जाता है तो इससे उसको ठीक किया जा सकता है, ठीक है। ठीक है रोहित, लिवो टू सोनिया, ठीक है, ओके। तो इस वजह से दिल्ली पुलिस ने इसके साथ मिलकर के प्लाज्मा, जो स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन जी ने शुरू किया प्लाज्मा डोनेट के लिए, इसमें दिल्ली पुलिस इनका सपोर्ट कर रही है, ठीक है। चलिए देखिए लॉन्च कब हो रहा है, ये 19 जुलाई को, यानी कि कल ही लॉन्च हुआ है, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन समझो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। नासा ने जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप, देखिए नासा ने जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप के लॉन्च को 31 अक्टूबर 2021 तक पुनर्निर्धारित कर दिया। पहले इसको अभी 2020 में लॉन्च होना था, अक्टूबर 2020 में, लेकिन एक साल के लिए बढ़ा दिया है इसको, ठीक है, एक साल के लिए बढ़ा दिया है। इसके बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? देखो, NASA has rescheduled the launch of James Webb Space Telescope to October 31, 2021, which is not a correct statement about this. इसके संबंध में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो अब देखिए इसमें, इसमें क्या कह रहा है ये कि the observatory will help detect light from the first generation of the star the galaxies the formed in the early universe. यानी जो पहला यूनिवर्स लॉन्च हुआ, वेधशाला सितारों आकाश गंगाओं की पहली पीढ़ी से प्रकाश का पता लगाने में मदद करेगी जो प्रारंभिक ब्रह्मांड में बनी थी। यानी कि जो पृथ्वी बनने की बिग बैंग थ्योरी है, कौन सी थ्योरी? बिग बैंग थ्योरी, यानी कि इसको कहते हैं महाविस्फोट का सिद्धांत। यानी पृथ्वी एक तारा था उसमें महाविस्फोट हुआ, ब्लास्ट हुआ, उससे एनर्जी निकली, लाइट निकली, उसके बेस पर आकाश गंगाएँ बनी, ठीक है, यानी गैलेक्सीज बनी, तो उसके ऊपर ये रिसर्च करेगा इस टेलीस्कोप के द्वारा, उस पर रिसर्च किया जाएगा। Second, it will study the atmosphere of the habitable exoplanets, यानी कि जो रहने योग्य प्लैनेट्स हैं, एक्सप्लैनेट जो हैं, जो रहने लोग प्लैनेट्स हैं, उनका अध्ययन करेगी। और मैं आपको देखो यार एक चीज़ ये बता दें कि जो जगहें ब्रह्मांड में ये निकाली गई हैं कि ये यूनिवर्स है हमारा, ये गैलेक्सी है, और इस गैलेक्सी में जो जगह हमारे रहने लायक है, जो जगह हमारे रहने लायक है, जैसे पृथ्वी हमारे रहने लायक है, पृथ्वी के अलावा जो जगह ये लोग सोचते हैं रहने लायक है, किस बेस पे सोचते हैं ये भी मैं अभी आपको बताता हूँ। उनको कहते हैं गोल्डीलॉक्स जोन। ये ये वर्ड याद रख लेना, Goldilocks zone. Goldilocks zone अगर आपसे कोई पूछे तो क्या है, तो आप बताइएगा कि जो भी साइंटिस्ट वर्ल्ड में यानी यूनिवर्स में मानव के रहने के लिए पृथ्वी के अलावा कोई और प्लेनेट को चेक करते हैं तो वो जगह गोल्डीलॉक्स जोन्स कहलाती है। क्लियर एवरीवन? हाँ कैपलर, हाँ ठीक है। तो गोल्डीलॉक्स जोन जो है मैं आपको बता दूं वो जगह है जो रहने, अब किस बेस पे बनाते हैं, जैसे सूर्य एक तारा है, सूर्य भी एक तारा है, तो इसी हिसाब से, और इससे जो अर्थ है हमारी पृथ्वी जो अर्थ है इसकी दूरी कितनी है, लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर्स के आसपास इसकी दूरी है। तो जो तारे और हैं अंतरिक्ष में, उन तारों से अगर कोई प्लेनेट की दूरी इसके बराबर मिल रही है तो उसको गोल्डीलॉक्स जोन्स ये लोग डिसाइड कर रहे हैं, जिसके बारे में ये बात कर रहे हैं, ठीक है। अगला देखो क्या कह रहा है, वेधशाला को लॉन्च साइट में शिपमेंट के लिए इसके लॉन्च कॉन्फ़िगरेशन के तय किया जाएगा और एरियन फाइव लॉन्च वाहन के अंदर फिट किया जाएगा। यानी कि the observatory will be folded in the launch configuration of the shipment to the launch site and fitted inside a Ariane five launch vehicle, इसमें फिट किया जाएगा। And the last thing is that the James Webb Space Telescope is an individual project of NASA, यानी कि कहना है कि जेम्स वेब टेलीस्कोप जो प्रोजेक्ट है वो नासा का व्यक्तिगत परियोजना है। बताओ भाई किसी ने आंसर दिया B is not correct, Shikha ने आंसर दिया B is not correct, Pramod तुम्हारा आंसर नहीं आया अभी तक, रोहित ने आंसर दे दिया है, ठीक है ओके। भाई आपको बता दें कि इसमें पहला, दूसरा और तीसरा ये सही है, एकदम राइट है, डी गलत है। एक्चुअली ये जो नासा की एक व्यक्तिगत नहीं है, ये नासा की नहीं, मैं आपको बता दूं जैसे ये देख रहा है कि ये इंडिविजुअल प्रोजेक्ट ऑफ नासा है, तो नासा का इंडिविजुअल प्रोजेक्ट नहीं है। इसके बाद ये ये नासा का है, एक्सक्यूज मी, नासा, यूरोपीय स्पेस एजेंसी और इसके साथ साथ कैनेडियन स्पेस एजेंसी, इन तीनों का मिला जुला प्रोग्राम है। यानी कि ये तीन लोग मिलकर के इस प्रोजेक्ट को लॉन्च करें, किसी एक का ये प्रोजेक्ट नहीं है। क्लियर एवरीवन? ठीक है, देखो इसका आंसर लगा दिया, एक बार देख लीजिएगा आप लोग, ठीक है। चलो भाई देखो एक बढ़िया सा क्वेश्चन आया आपके पास, India revives initiative with the South African customers customs union of the preferential target agreement which statement is true. यानी कि ये कह रहा है कि भारत जो है वो दक्षिण अफ्रीका सीमा संघ के साथ तरजीही व्यापार समझौते के लिए पहल को पुनर्जीवित करना चाहता है। यानी कि यहाँ पे मैं एक चीज समझा दूं आपको, समझ लो, ओके ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ आप सब लोग समझ लो, मैं आपको बता देता हूँ कि जो अ, अफ्रीका है, अफ्रीका में कई बार मैं बना के दिखा चुका हूँ आपको, ये अफ्रीका है, तो ये ये दक्षिणी अफ्रीका की कंट्री, वैसे तो साउथ अफ्रीका ये है, इसको साउथ अफ्रीका कहते हैं, लेकिन ये अलग-अलग है, ठीक है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं तो इसमें क्या इन्होंने किया है कि भारत सिंचाई, कृषि, आईटीसी, नवीकरण, फार्मा, चिकित्सा आपूर्ति जैसे क्षेत्रों में केन्या में विनिर्माण और उद्योग के लिए प्रतिबद्ध है। यानी कि ये सारी चीजें कृषि, आईटीसी, नवीकरण, फार्मा, चिकित्सा आपूर्ति, ये सब केन्या में ये जरूर कराएगा, इसके लिए प्रतिबद्ध है, इसका वादा कर चुका है। Second thing is that, second जो स्टेटमेंट है, भारत और दक्षिण अफ्रीका सीमा शुल्क संघ, यानी कि भारत और दक्षिण अफ्रीका सीमा शुल्क संघ जो है वो दक्षिण अफ्रीका, बोत्सवाना, इस्वातिनी, लेसेथो के बीच विचार विमर्श को एक तरहीजी व्यापार समझौते को प्राप्त करने के लिए पुनर्जीवित किया गया है। अब इसका मतलब समझ लो क्या है। देखो ये साउथ अफ्रीका कंट्री है, साउथ अफ्रीका जो कंट्री, मैं इसका बाहर मैप निकालता हूँ, जैसे साउथ अफ्रीका कंट्री है, इसके अंदर दो छोटे छोटे देश पड़ते हैं, देश के अंदर देश। अगर आपसे कहीं क्वेश्चन पूछा जाए देश के अंदर, अगर आपसे कोई ये क्वेश्चन पूछता है कि देश के अंदर देश कौन है, तो साउथ अफ्रीका ये एक कंट्री है, इसके अंदर दो देश पड़ते हैं, एक लिसेथो है और दूसरा स्वाजीलैंड है। क्या नाम है? स्वाजीलैंड। दो देश हैं, एक लिसेथो एक स्वाजीलैंड। तो स्वाजीलैंड ने अभी अपना नाम बदल के इस्वातिनी कर दिया है। क्या नाम कर दिया? इस्वातिनी। इस्वातिनी लास्ट ईयर किया है, ठीक है। लिसेथो और स्वाजीलैंड ये लैंडलॉक कंट्री है, तो यानी दक्षिण अफ्रीका, लेसेथो और स्वाजीलैंड और इसके साथ साथ बोत्सवाना, इनमें व्यापार के लिए पुनर्जीवित किया गया है। भारत से दक्षिण अफ्रीका के लिए निर्यात में, बहुत ध्यान से समझना, देखो भारत से दक्षिण अफ्रीका के लिए निर्यात में भाप, कोयला, सोना, फास्फोरिक, यानी देख लो ये, ये आपका एक्सपोर्ट हो रहा है, यानी एक्सपोर्ट की बात कर रहा है। एसिड, तांबा अयस्कों, केंद्रित मैग्नीज अयस्कों, एल्युमिनियम, सिलिया और अन्य खनिज शामिल हैं। भारत दक्षिण अफ्रीका से भारत के लिए वाहनों, घटकों, दवाओं और फार्मास्यूटिकल्स, परिवहन उपकरण, जूते, रसायन, इंजीनियरिंग सामान, वस्त्र, चावल, रंजक और मध्यस्थ रत्न और गहने आदि शामिल हैं। यानी कि एक चीज समझ लो, यहाँ पर आपको बता दें, क्वेश्चन इंग्लिश में शो करिए, लो इंग्लिश में शो कर दिया भाई, ठीक है। यानी कि मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि बेसिक किस चीज़ की बात कर रहा है। पहली चीज तो कह रहा है कि इंडिया जो है वो एक प्रतिबंधित है कि केन्या में हम ये ये काम करेंगे, इरिगेशन करेंगे, एग्रीकल्चर करेंगे, आईटीसी करेंगे, रिन्यूएबल एनर्जी और फार्मा के लिए काम करेंगे। सेकंड पॉइंट ये कह रहा है कि भारत जो है वो साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका में एक कस्टम जोन बनाएगा जो काफ़ी ज़्यादा छूट होंगी उसमें, प्रिफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट होगा, यानी प्रेफरेंस देगा इसके लिए किसको, इसको साउथ अफ्रीका, बोत्सवाना, इस्वानी और लेसेथो को, ठीक है।
थर्ड पॉइंट ये कह रहा है exports from the India to, जो इंडिया से, इंडिया से बाहर निर्यात किया जाता है। निर्यात में वो बता रहा है कोल है, गोल्ड है, फास्फोरिक है, एसिड है, कॉपर है, ये सारी चीज़ें इंडिया एक्सपोर्ट करता है साउथ अफ्रीका में। और इंपोर्ट क्या करता है, क्या क्या चीज़ इंपोर्ट करता है साउथ अफ्रीका से, उसमें इंक्लूड कर रहा है ये कौन कौन से, pharmaceutical, transport, equipment, footwear, chemical, engineering goods, textile, rice, intermediate, gems and jewellery. ठीक है, बताओ भाई इसका आंसर क्या होगा? बी आई थिंक। ठीक है, प्रमोद ने बी बताया है, ओके। शिखा आप कौन सा बता रहे हो? सी बता रहे हो। रोहित बोल रहे ए करेक्ट है। चलो मैं, मैं समझा देता हूँ। देखो एक चीज़ समझ लो यहाँ पर, पहली चीज़ तो ये पहला वाला गलत हो गया। क्यों? क्योंकि ये केन्या के लिए नहीं, जो मैं आपको बता दूं कि ये जो बात है केन्या के लिए नहीं, ये नामीबिया के लिए कह रहा है। नामीबिया, नामीबिया कंट्री, कंट्री सबने सुनी, धूम टू मूवी देखी सबने? धूम टू, जो सबसे पहली चोरी होती है, जो महारानी का मुकुट चुराता है ऋतिक रोशन, वो नामीबिया का ही पूरा सीन किया गया, वहीं पर सारी शूटिंग हुई नामीबिया की। तो नामीबिया के रेगिस्तान में ही दिखाया गया है कि वो ट्रेन चल रही होती है और वहाँ महारानी का मुकुट चोरी कर ले जाता है। ठीक है, तो विकास ने कहा C is correct answer, Dilip भी सी बोल रहे हैं, शिखा सी सी बोल रहे हैं। अब देखो मैं एक चीज़ बता दूं, पहले समझ लो, पहला तो गलत हो गया इसमें, ठीक है, केन्या नहीं नामीबिया के लिए प्रतिबद्ध है, यानी इरिगेशन एग्रीकल्चर या नामीबिया में कराएगा। सेकंड क्वेश्चन में आ जाओ कि the discussion between India and South Africa custom union, custom union के बीच डिस्कशन हुआ है कि साउथ अफ्रीका, बोत्सवाना, इस्वातिनी और लेसेथो, इन कंट्रीज को प्रिफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट दिया जाएगा। ये एकदम सही है, ये एकदम सही है, प्रिफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट दिया जाएगा। सेकंड थिंग इज दैट यहाँ पर देखो समझ लो, ये एक्सपोर्ट की बात कर रही है, ये इंपोर्ट की बात कर रही है। इंडिया से एक्सपोर्ट क्या होता है, इंडिया से इंपोर्ट क्या होता है, इन दोनों चीज पे बात कर रहे हैं। अब देखो लिखो, इधर समझ लो, पहले इसका आंसर समझ लो। एक्सपोर्ट इंपोर्ट की बात करो, देखो ज्वेलरी जो होता है, भारत ज्वेलरी के एक्सपोर्ट में नंबर वन है। एक्सपोर्ट भारत में ज्वेलरी, भारत बाहर से सोना मंगाता है, हीरे मंगाता है, जवाहरात मंगाता है, तो ये सारी चीजें, जैसे वर्ल्ड में सबसे बड़ी जो डायमंड की खान है, डायमंड की जो माइंस है, डायमंड की माइंस कहाँ पर है? किम्बरले में है। किम्बरले, किम्बरले पड़ता है साउथ अफ्रीका में, और यहीं पर पड़ता है जोहानिसबर्ग, जोहानिसबर्ग पड़ता है जो गोल्ड की सबसे बड़ी खान है। ठीक है, अब साउथ अफ्रीका से ये कच्चा माल ये मंगाता है और ज्वेलरी में कन्वर्ट करके पूरे वर्ल्ड में भेजता है, और यहाँ भी तो अब देखो ज्वेलरी ये बना रहा है और यहाँ पे इंपोर्ट लिखा है, तो ये भी डी भी गलत हो गया, यानी कि इसका एक्सपोर्ट ये ज़्यादा करता है, और एक्सपोर्ट में इसने गोल्ड लिख दिया। अब इंडिया के पास गोल्ड है ही नहीं तो एक्सपोर्ट कहाँ से करेगा? देखो इसमें गोल्ड आ गया, एक चीज़ पकड़ा करो केवल, यहाँ पे गोल्ड पकड़ लीजिए। गोल्ड जब इंडिया के पास ज़्यादा है ही नहीं, सिर्फ कोलार की खान में निकलता, वो भी खत्म हो गया निकलना अब, तो गोल्ड बाहर से एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट नहीं करते हैं हम लोग। तो ये भी गलत हो गया, सी भी गलत हो गया और डी भी गलत हो गया, यानी बी आंसर सही है। तो प्रमोद यार तुम्हारा बी आंसर सही है।
सर नंबर सेंड करिएगा, क्यों नंबर क्या करोगे बेटा, क्लास में आओ, मैं सुबह आठ बजे क्लास लूंगा, स्टेट चैनल पर, UPSC चैनल पर एट ए एम पर, वहां पर मिलते हैं और करते हैं इसको, ठीक है। ज्वेलरी एक्सपोर्ट करते हैं, गोल्ड लेते हैं, बिल्कुल सही है प्रमोद, तुम्हारा आंसर सही निकल गया अभी तुमने बोला था, ठीक है। चलो इसके आंसर्स मैंने लगा दिए हैं, अब आ जाना नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखो, ठीक है। आसान से क्वेश्चन, बहुत ही आसान क्वेश्चन। चलो भाई, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सीबीआई ने आईटी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए चालू शैक्षणिक वर्ष के संचालन के लिए आईबीएम के साथ करार किया है। यानी कि देखो आजकल आप, आप समझ ही रहे होंगे कि जो एआई है, एआई का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसका कोर्स बहुत ही फेमस हो रहा है आज की डेट में। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए जो सीबीएसई बोर्ड है उसने आईबीएम के साथ करार कर लिया है और ये कह रहा है यह माध्यम पूरे देश में लागू होगा। बताओ कौन कौन सा सही, केवल एक, केवल दो, दोनों सही है या कोई नहीं सही है? आंसर दो भाई, चलो फटाफट आंसर देना शुरू करो सभी लोग। दोनों सही है। प्रमोद ने ए किया था, प्रमोद ने ए किया था, ए गलत है। जिसने भी बी किया था उसमें आंसर, इससे पहले वाले क्वेश्चन में जिसने बी किया था वो सही था, ठीक है। चलो विकास बोल रहे हैं दोनों है, और बताओ एनीवन एल्स? चलो मैं बता देता हूं, यह माध्यम पूरे देश में लागू होगा, ये ये गलत है कथन। ये तेरह डिस्ट्रिक्ट के तेरह मतलब तेरह स्टेट के दो सौ दो सौ स्कूलों में होगा। कितने स्कूल्स में? दो सौ स्कूल में। नहीं प्रमोद गलत है आंसर, दोनों नहीं होगा। ये थर्टीन स्कूल, थर्टीन स्टेट के दो सौ स्कूलों में लागू किया जाएगा इसको, ठीक है। तो पहला सही है और दूसरा गलत, यानी फर्स्ट सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, केवल फर्स्ट सही है, ठीक है ना। चलो भाई अब आ जाओ जरा, ये जो क्वेश्चन है ये ये क्वेश्चन मैं आपसे पहले एक बार कर चुका हूँ, ठीक है। Sir please give me number, मुझे एग्जाम के रिलेटेड क्वेश्चन सजेशन लेना है। चलो आप लोग इस पे करते रहो बेटा, ठीक है, सब लोग करते रहो। चलो आ जाओ। अरे ओमकार, ओमकार प्रमोद आपस में नहीं, ठीक है, जिसके जो भी आंसर है सब सही आ रहे हैं, ठीक है। बी आंसर दिया तो ओके, कोई इशू नहीं, आपका सही है, जिसने बी आंसर दिया सही है। Which statement is not correct, ये क्वेश्चन मैं पहले पूछ चुका हूं तीन दिन पहले, दोबारा जानबूझ के लाया जिससे आप लोग सही बताओ, ठीक है। अभी क्या किया, according to ICRA India's GDP will be 9.5% lower in the financial year 2021। ICRA revise its earlier estimate of coordination in GDP from 5% to 9.5%। कौन से कथन सही नहीं है? आईसीआरए के यानी इकरा के मुताबिक वित्त वर्ष 2021 भारत का जीडीपी 9.5% कम रहेगी। आईसीआरए ने सकल घरेलू उत्पाद के संकुचन से पहले अपने अनुमान में 5% से संशोधित करके 9.5% कर दिया है। चलो आंसर दो। इकरा में बोथ स्टेटमेंट करेक्ट है, इकरा में बोथ स्टेटमेंट करेक्ट है, बिल्कुल सही आंसर है भाई। इकरा में जो है वो आपके दोनों स्टेटमेंट सही होंगे, इकरा में आपके दोनों स्टेटमेंट सही है, ठीक है।
ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है। ये मैंने अभी ये दो तीन दिन पहले पूछा था, मैं केवल चेक करने के लिए ले आया कि भाई आप लोग सही बता रहे हो कि नहीं बता रहे हो, तो सी इसका सही हो जाएगा। ठीक है, बहुत सही है। अब देखो ये आठवां क्वेश्चन है, इसमें बताओ तो मजा आ जाएगा यार, थोड़ा सा इसमें आप लोग ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्या कह रहा है यहाँ पर समझिएगा जरा। Recently the scientist of which country have detected T cell, T cell immunity. T cell क्या होता है? टी सेल डेवलप होते हैं बॉडी में, बताता हूं मैं अभी। T cell immunity specific to SARS CoV two, यानी कि सार्स के लिए और कोविड टू के लिए, in healthy COVID nineteen and SARS patient and also in यूनिफेक्ट, un, in uninfected individuals. ये किसने ढूंढा है टी सेल को? सिंगापुर ने, यूएसए ने, ब्रिटेन ने कि फ्रांस ने? अभी हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने स्वस्थ कोविड नाइन्टीन और सार्स रोगियों में और असंक्रमित व्यक्तियों में सार्स कोव टू के लिए विशिष्ट टी सेल प्रतिरक्षा का पता लगाया है? मैं आपको बता दूं, जो आपकी डब्ल्यूबीसी होती है, व्हाइट ब्लड सेल सेल्स होते हैं, यही सारी बीमारियों से लड़ते हैं। सारे लोगों से लड़ने की क्षमता डब्ल्यूबीसी में ही होती है, फिर ये अलग अलग पार्ट में डिवाइड हो जाता है। तो डब्ल्यूबीसी के अंदर ही टी सेल डेवलप होता है। कौन सा डेवलप होता है? अब मैं आपको बता दूं कि देखो, जैसे ही ये पता चल जाता है, किसी भी बीमारी को रोकना बहुत आसान हो जाता है, किसी भी बीमारी को आप कंट्रोल कर सकते हैं। अब टी सेल का काम क्या होता है मैं आपको बता दूं, बॉडी में कैसे डेवलप होते हैं। किसी को मान लो कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस हो गया संक्रमण, फिर वो ठीक हो गया। किसी को सार्स हो गया, पहली चीज़ तो सार्स और कोविड नाइन्टीन में ज़्यादा फर्क नहीं है, दोनों ही वायरल इन्फेक्शन है, ठीक है। तो किसी को अगर हो जाता है उसके बाद वो सही होता है। सही कैसे होता है? व्हाइट ब्लड ब्लड सेल लड़ना शुरू कर देते हैं, कोई भी बीमारी कोई भी वायरस अंदर आता है, व्हाइट ब्लड सेल लड़ना शुरू कर देते हैं। तो इनसे लड़ते समय ये लोग टी सेल डेवलप कर लेते हैं, जिनकी बॉडी में टी सेल डेवलप हो जाते हैं वो ठीक हो जाते हैं। तो इसको अभी किसने ढूंढा है? सिंगापुर ने, अमेरिका ने, ब्रिटेन ने कि फ्रांस ने? ओमकार ने ए आंसर दिया है, शिखा ने बी आंसर दिया है। बताओ भाई कौन होगा इसमें आंसर? सिंगापुर ने ढूंढा है, जिसने भी ए आंसर दिया वो सही है। ओमकार आपका आंसर सही है, आपने ए आंसर दिया है, ठीक है, गुड। देखो हमने यहाँ पे पूरी डिटेल्स इसकी दे दी है कि लिम्फेटिक सिस्टम होता है, लिम्फ में आपके लिम्फोसाइट्स में जो थाइमस ग्लैंड्स होते हैं उसमें विकसित होती है टी सेल, और ये जो होते हैं वो वो लड़ाई लड़ते हैं। उससे पहले सत्रह साल पहले सार्स हुए थे, उनसे जो लोग ठीक हुए पचास परसेंट से अधिक असंक्रमित थे, ठीक है, उनसे वो सब ठीक हो गए थे। चलो भाई अगला question, recently the researchers from which country have discovered the first super giant isopod species Bathynomus rakshasa in the eastern Indian Ocean. हाल ही में शोधकर्ताओं ने पूर्वी हिंद महासागर में पहला सुपर जायंट आइसोपोड प्रजाति का बाथिनोमस रक्सासा की खोज की है। ये बाथिनोमस रक्सासा क्या है बता दें आपको क्या है? ये कॉकरोच है। क्या है? कॉकरोच है। तो जायंट आकार का, बहुत जायंट मतलब दानव, बहुत बड़े आकार का एक जायंट खोजा गया है, बहुत बड़े आकार का। तो उसको किसने खोजा है? सिंगापुर ने, मलेशिया ने, जापान ने कि चाइना ने? बताओ भाई जल्दी से आंसर बताओ क्या होगा इसका आंसर।
नो आइडिया, रश्मि ने सी दिया है इसका आंसर। चलो फटाफट आंसर देना शुरू करो, जल्दी जल्दी आंसर दो, इसका क्या होगा? सिंगापुर है, मलेशिया है, जापान है, चाइना है, बताओ कौन होगा? Singapore, Malaysia, Japan, China. C answer दिया है, इसका आंसर सही है सिंगापुर। अभी सिंगापुर ने ढूंढा है, ये देखो ये कॉकरोच की मैं फोटो भी ले आया, ये देखो इसको यहाँ पर दिख रहा है नहीं दिख रहा है? इतना बड़ा कॉकरोच और समुद्र में रहने वाला है ये कॉकरोच। आर्थ्रोपोडा संघ का होता है ना, आर्थ्रोपोडा फाइलम। ये देखो इतना बड़ा कॉकरोच इन लोगों ने ढूंढा है, ठीक है। तो इसका आंसर जो है वो सी हो जाएगा। क्लियर एवरीवन? हम्म ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। नो आइडिया, चलो अब आइडिया हो गया, ठीक है ना, मैंने आंसर बता दिया आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the journal of American Osteopathic Association ने एक नए शोध के अनुसार मरीजों में कोविड नाइन्टीन के शुरुआती लक्षणों का पता लगाने के लिए इओसिनोफिल काउंट टेस्ट को प्रभावी बताया है। इनमें से कौन सा कथन इओसिनोफिल कोशिकाओं के बारे में सही कथन नहीं है, यानी कौन सा नहीं सही है? इस्नोफीलिया पता है ना आपको, इस्नोफीलिया जब होती है तो क्या होता है, जुकाम हो जाता है, सर्दी हो जाती है। इस्नोफीलिया बॉडी की एक ऐसी कंडीशन है कि अगर कम हो गई तो भी नुकसान है, ज़्यादा हो गई तो भी नुकसान है। तो इस्नोफीलिया का लेवल मेंटेन रहना ज़रूरी है, ठीक है। नहीं, इंडोनेशिया नहीं होगा, सिंगापुर ही उस वाले में सही है, ठीक है। ये बताओ, थोड़ा साइंस से रिलेटेड करंट अफेयर का क्वेश्चन है। एक व्यक्ति में इस्नोफीलिया कोशिकाएं जो होती हैं एलर्जी संबंधी रोग, संक्रमण व अन्य चिकित्सीय स्थितियों में सक्रिय हो जाती हैं। जैसे बॉडी में कोई एलर्जी होती है तो ये जो इस्नोफीलिया कोशिकाएं हैं, सेल हैं, ये एक्टिवेट हो जाती है बॉडी में। एस्नोफीलिया डब्ल्यूबीसी का एक हिस्सा है, डब्ल्यूबीसी का हिस्सा है। ये एग्रानुलोसाइट्स कोशिकाएं हैं, इन कोशिकाओं को अम्लीय रंगों के साथ रंगा जा सकता है। यानी कि क्या कह रहा है ये, this cells can be stand with acetic colours, ठीक है। अब बताओ इसका आंसर क्या होगा भाई? ये जिसकी साइंस सही होगी वही बता पाएगा, वरना बता नहीं पाएगा कोई बंदा, ठीक है। देखो मैं बता देता हूँ, समझा देता हूँ कि ये डब्ल्यूबीसी का सही, ये एग्रानुलोसाइट्स होता क्या, मैं आपको बता दूं। देखो जो डब्ल्यूबीसी होती है, श्वेत रक्त कणिकाएं, व्हाइट ब्लड सेल्स, तो इनको जो है दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। कितने पार्ट में डिवाइड किया जाता है? दो पार्ट में। एक तो ग्रेनुल, इसको कहते हैं आपको, एक तो एग्रानुलोसाइट्स, एग्रानुलोसाइट्स और एक ग्रेनालोसाइट्स, यानी ए हटा दिया जाता है। इन दो पार्ट में डिवाइड करते हैं और इन दो पार्ट में डिवाइड करने के बाद भी इसके तीन पार्ट हो जाते हैं, तीन पार्ट और इसके दो पार्ट हो जाते हैं, ठीक है। ये सब सेल की बात कर रहा हूं मैं। और देखो जितने भी सेल होते हैं <laughs> बहुत फाड़ू क्वेश्चन है सर, ठीक है। देखो समझो इसको, मैं बताता हूँ आप लोगों को, समझो इसे। देखो जो व्हाइट ब्लड सेल्स होती हैं वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाती हैं, एक तो एग्रानुलोसाइट्स में और एक ग्रेनुलोसाइट्स में, ठीक है। तो एग्रानुलोसाइट्स जो होता है इसमें दो पार्ट हो जाते हैं, फिर जाके लिम्फ, लिम्फ हो जाते हैं और मोडिकेसाइट्स हो जाते हैं, ठीक है। लिम्फ जो होते हैं ये जो आपके होते हैं यही एंटीबॉडी बनाते हैं, जो लिम्फ होते हैं यहाँ पर वो एंटीबॉडी बनाते हैं डब्ल्यूबीसी के अंतर्गत। और जितने भी सेल हैं, ध्यान से समझना, जितने भी सेल होते हैं इन सेल को अगर हम सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं, माइक्रोस्कोप से देखते हैं किसी भी लैब में, तो ये हमें दिखाई नहीं देते क्योंकि ये क्या ट्रांसपेरेंट होता है, धुंधले दिखते हैं। तो इनको कलर किया जाता है, इनको क्या किया जाता है, कलर किया जाता है। जितने भी सेल होते हैं उनको कलर करके देखा जाता है कि किस किस तरह के ये सेल हैं। तो कलर भी तीन तरह के करे जाते हैं, एक एसिडिक कलर किया जाता है, एक बेसिक कलर बेस कलर किया जाता है और एक आपके न्यूट्रल कलर किया जाता है। कौन सा किया जाता है? न्यूट्रल कलर किया जाता है, यानी कि अम्लीय कलर, क्षारीय कलर और उदासीन कलर, तीन तरह से इसको कलर किया जाता है। तो आपको बता दें कि जो एसिटिक होते हैं उनको योशिन कलर से किया जाता है। किस कलर से किया जाता है? योशिन कलर से किया जाता है। तो योशिन कलर से करने की वजह से, अब देखो ये यहाँ पर यही गलत है, जो सी आंसर है ये गलत है। ये एग्रानुलोसाइट्स कोशिकाएं नहीं है, ये कौन सी कोशिकाएं हैं? ग्रैनुलोसाइट्स, यानी कि ए हटा दो इसको यहाँ से। अब ग्रानुलोसाइट्स जो बची हैं वो कोशिकाएं, हमने दो पार्ट में, डब्ल्यूबीसी दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, ग्रैनुलोसाइट्स और एग्रानुलोसाइट्स। तो ये ग्रैनुलोसाइट्स के अंडर में आता है, तो इसका ये सी गलत है भाई, बाकी सारे सही है। पहला सही है, बी सही है और ये सी सही है, ठीक है। Soni Sahu good evening, good evening भाई, ठीक है। प्रमोद क्लियर हुआ? रोहित, शिखा, सोनी क्लियर, अभिषेक, रोहित। देखो तो सिंपल से समझ लो कि ये जो ये जो आपका है इसका सी आंसर ये गलत है, बाकी डिटेल्स मैंने एसिड बेस एंड न्यूट्रल बिल्कुल सही कह रहे हो। देखो मैंने डिटेल्स लगा दिए कि कैसे कैसे होते हैं, क्या लक्षण होते हैं। चलो भैया आसान क्वेश्चन आ जाओ। वॉल ऑफ क्वेश्चन बहुत फाड़ू था लेकिन ये क्वेश्चन आसान है, ठीक है। अब आसान क्वेश्चन पे एक बार आ जाते हैं, एक मिनट रुक जाओ जरा, बताओ भाई। हम्म कोरोसोर्स दुनिया की सबसे सस्ती कोविड नाइन्टीन की नैदानिक किट है। आई आईआईटी गुवाहाटी द्वारा कोरोसोर्स को विकसित किया गया है, ठीक है। क्लियर सर, ठीक है, ओके वेरी गुड। सीडीएस में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, हाँ बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, सही कह रहे हो आप। आप लोगों को उसी बेस पे क्वेश्चन ही करा रहा हूँ मैं, ठीक है। Acid seven neutral more seven base base value, ठीक है, पीएच वैल्यू आपने लगा दी है इसकी। I gave सी, तो जिसने सी दिया वो सही आंसर है, बिल्कुल सही है। Yes sir ji, W B C known as the, हाँ ठीक है, बिल्कुल क्लियर है, ऑल करेक्ट, ओके। तो अब आ जाओ जल्दी से, आ, मैंने सी दिया था, शिखा बिल्कुल, शिखा आपने सी आंसर दिया था, आपका आंसर एकदम सही है, ठीक है। चलो अब देखो, कोरोसोर्स दुनिया की सबसे सस्ती कोविड नाइन्टीन किट है, आईआईटी गुवाहाटी द्वारा डेवलप की गई। मानव संसाधन विकास मंत्री नरेश पोखरियाल निशंक द्वारा इस किट को ई लॉन्च किया गया है। बताओ भाई इसका क्या आंसर होगा?
टर्नरी क्वेश्चन था, ठीक है। रोहित, कोरोसोर्स आईआईटी दिल्ली की है, बिल्कुल सही कह रहे हो। कोरोसोर्स जो है उसको आईआईटी दिल्ली ने बनाया है, गुवाहाटी ने नहीं बनाया, तो ये गलत है। तो इसका आंसर कौन सा सही हो जाएगा यार? आंसर बताओ बारहवें का। बारहवें का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, यानी कि टू गलत है, केवल जो है दूसरा गलत है इसका, आईआईटी दिल्ली द्वारा बनाया गया है, ठीक है। चलो आ जाओ, ये देखो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। डॉल्फिन जनगणना रिपोर्ट 2020 के अनुसार निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। According to the dolphin census report 2020 consider the following question. अब इस क्वेश्चन में हम पांच छह तरह के क्वेश्चन आप लोगों से पूछेंगे, ठीक है, और बहुत आसान आसान क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आते हैं उन पे आंसर जरूर दीजिएगा, ठीक है। चलो आ जाओ। तो according to dolphin census report 2020 consider the following statement. The report has been released by the ministry of human resource development. Dolphin is an organism include in the red list of the IUCN. IUCN क्या है अभी इस पे बात करते हैं, आईयूसीएन है क्या इस पे भी बात करते हैं। As per this report the number of dolphin in the national Chambal sanctuary has decreased, find out the correct statement. Dolphin जनगणना रिपोर्ट 2020 के अनुसार यह रिपोर्ट मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने जारी की है। डॉल्फिन आईयूसीएन की लाल सूची में शामिल जीव है। इस रिपोर्ट के अनुसार राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य में डॉल्फिन की संख्या में कमी आई है। आंसर इसका डी दे रहे हैं, ऑल आर ट्रू। अच्छा भाई ठीक है, तेरहवें का डी आंसर दिया इन्होंने, ठीक है, तेरहवें का डी आंसर दिया। अब मैं आपको बता दूं, देखो पहले है क्या, पहले समझ लो आईयूसीएन क्या है। आईयूसीएन कोई फुल फॉर्म बताएगा आईयूसीएन की? International Union of Conservation of Nature, International Union of Conservation of Nature. कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, स्टेट लेवल एग्जाम में, UPPSC में भी पूछा जा चुका है कि रेड लिस्ट कौन जारी करता है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्ट आता है कि रेड लिस्ट कौन जारी करता है, तो रेड लिस्ट जो है वो कौन जारी करता है? वो आईयूसीएन जारी करता है। इसका हेडक्वार्टर जो है वो स्विट्जरलैंड में, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? स्विट्जरलैंड में, ठीक है, ठीक है। बताओ भाई आंसर बताते जाओ। हाँ ठीक है, आपने सही बताया, International Union for Conservation of Nature, ठीक है, बिल्कुल सही है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? स्विट्जरलैंड में है। और ये बना कब था? 1948 में। 1948 में फ्रांस में बना था। कहाँ बना था? फ्रांस में बना था। तो जो प्रजातियां खत्म होने की कगार पर होती हैं उनके बारे में ये बताता है। और हम आपको बता दें कि ये जो डॉल्फिन है, यहाँ पे कौन सी डॉल्फिन पाई जाती है? गंगेज डॉल्फिन पाई जाती है। कौन सी डॉल्फिन पाई जाती है? गंगेज डॉल्फिन। और गंगेज डॉल्फिन कहाँ कहाँ पाई जाती है ये मैं आपको बता दूं। एक तो ये गंगा नदी में पाई जाती है, गंगा रिवर में। दूसरा इरावती रिवर, रिवर में, इरावती।
इरावदी रिवर में पाई जाती हैं, ब्रह्मपुत्र में पाई जाती हैं, ब्रह्मपुत्र, और इसके साथ साथ ग्लैंड, ठीक है, ब्रह्मपुत्र रिवर में पाई जाती है, इसके साथ साथ मेघना में पाई जाती है, मेघना रिवर में पाई जाती है। इन रिवर्स में ये डॉल्फिन पाई जाती है, ठीक है। बहुत तेजी से विश्व में ये डॉल्फिन खत्म हो रही है। Irrawaddy dolphin in Orissa, okay, तो ठीक है, इन सब नदियों में पाई जाती है। मेघना नदी बांग्लादेश में है, इरावदी आई थिंक इरावदी तो म्यांमार की रिवर है, म्यांमार में भी जाती है ये रिवर इरावदी की अगर बात की जाए तो। ये जो डॉल्फिन होती है इनको ब्लाइंड डॉल्फिन कहा जाता है, यानी कि अंधी डॉल्फिन कहा जाता है, इनकी आईज नहीं होती हैं और ये डॉल्फिन बहुत तेजी से खत्म हो रही हैं, इसीलिए आई आई यू सी एन ने चिंता जताई है। और एक चीज बताइए, नेशनल एक्वेटिक एनिमल कौन है? नेशनल एक्वेटिक एनिमल कौन है? तो आपको आप याद रखिएगा कि Ganges dolphin national aquatic animal है। कौन है? नेशनल एक्वेटिक एनिमल गंगेश को ही कहा जाता है, जो गंगेश डॉल्फिन है इसको कहा जाता है, ठीक है। तो अब इसमें कौन कौन सा सही है ये आपको बताना है, ठीक है। आप लोगों ने आंसर दिया hundred percent to Irrawaddy in Myanmar, ठीक है, ओके गुड। तो इरावदी नदी म्यांमार में है, मेघना बांग्लादेश में पड़ती है। मेघना क्या होता है? ब्रह्मपुत्र और गंगा जहां पर आकर के मिलती हैं, ब्रह्मपुत्र में और गंगा जहां मिलती है वहां पर इसका नाम मेघना नदी पड़ जाता है। गंगा जी का नाम और ब्रह्मपुत्र जहां मर्ज हो जाती है बांग्लादेश में, वहां पर इनका नाम मेघना पड़ जाता है, ठीक है। गैंगेटिक डॉल्फिन, बिल्कुल सही बात है, गैंगेटिक डॉल्फिन है ये। तो इसमें कौन सा सही है इसका? यार देखो, हम एक चीज तुमको बता दें, ये पहला वाला गलत है। ये रिपोर्ट जो है वो एमपी जो है मध्य प्रदेश के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वो जारी करता है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मध्य प्रदेश का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट रिपोर्ट। तो इसका आंसर दूसरा और तीसरा सही है। देखो यार, ये जो क्वेश्चन है वो UPSC, पीएससी और स्टेट लेवल के हैं, तो बहुत सोच समझ करके इसका आंसर देना है, ठीक है, ओके। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। Which nation has banned free internet services for social media? किस देश ने सोशल मीडिया के लिए मुफ्त इंटरनेट सेवाओं को बंद कर दिया है? बताओ भाई, मुफ्त इंटरनेट सेवाओं को बंद कर दिया है, किस देश ने बंद कर दिया बताओ भाई। देखो जो रोहित जो आप बता रहे हो, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र सांगपो के नाम से जानी जाती है, फिर जब ये अरुणाचल प्रदेश में आती है तो दिहांग और दिबांग के नाम से जानी जाती है, फिर ब्रह्मपुत्र के नाम से जानी जाती है, फिर ब्रह्मपुत्र नदी जब आपकी बांग्लादेश में पहुंच जाती है तो उसका अलग नाम हो जाता है, फिर ये गंगा में मिल जाती है तो मेघना नाम से जानी जाती है, इस तरीके से होती है, ठीक है। चलो भाई, रश्मि शुक्ला ने आंसर दिया है सी, और बिल्कुल सही आंसर है बांग्लादेश। बांग्लादेश ने अभी क्या कर दिया है कि इंटरनेट को, प्रमोद आपने भी ठीक आंसर दिया, इंटरनेट को बंद कर दिया भैया कि हम फ्री में नहीं दे पाएंगे। फ्री में देने से क्या होता है, जो आपस में प्रतिस्पर्धा होती है कंपनियों के बीच में वो खत्म हो जाती है, क्वालिटी भी कम होने लगती है। तो इसके लिए सी जो है इन्होंने किया हुआ है, ठीक है ना भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाओ।
किस अंतर्राष्ट्रीय खेल महासंघ ने अपने परिषद में लिंग प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करने पर मंजूरी दी? Which international sport federation has approved a proposal to ensure gender representation in its council? यानी कि अब जो उनका काउंसिल बनेगा उसमें जेंडर रिप्रेजेंटेशन होगा, यानी मेल और फीमेल का एक निश्चित रेशियो में रिप्रेजेंटेशन होगा। तो डब्ल्यू ए ने किया है, बी डब्ल्यू एफ ने किया है, एफ आई एस ने किया है, I S F M किया है। बताओ भाई किसने किया है, आंसर दो इसका। हॉकी फेडरेशन ने किया है, बैडमिंटन फेडरेशन ने किया है, कौन सी फेडरेशन है जिसने किया है? चलो एक हिंट भी दे देते हैं, डब्ल्यू ए ने तो नहीं किया है, I S S F ने भी नहीं किया है। अब ये बता दो, बैडमिंटन फेडरेशन ने किया है कि हॉकी फेडरेशन ने किया है? इन दोनों में से कोई एक आंसर होगा, वो आंसर दे दो। बताओ भाई क्या आंसर होगा इसमें से। हम्म, आंसर नहीं आ रहा भाई आप लोगों का, बताओ भाई। शिखा, रोहित, ओमकार, प्रमोद, क्या आंसर होगा बताओ। डब्ल्यू बी एफ, शिखा ने आंसर दिया है बी डब्ल्यू एफ, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल सही आंसर है। आंसर इसका टू होगा। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन जो है उसने किया है। अब देखो इसको एक चीज मैं और बता दूं कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने जेंडर बेस पर कर दिया है कि जो प्रतिनिधित्व होगा उसमें तीस परसेंट जो होगा वो जेंडर बेस होगा, यानी महिलाओं को भी तीस परसेंट का अधिकार इसमें दिया जाएगा। इसका हेडक्वार्टर कुआलालंपुर मलेशिया में है। फाउंडेड पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस को, और इसके जो प्रेसिडेंट है पाउल एरिक ओरेन लार्सन, ये इसके प्रेसिडेंट है। मेंबर कितने हैं? वन नाइन्टी फोर। फॉर्मेशन कब हुआ है? नाइनटीन नाइन्टी थ्री में। गुड शिखा, वेरी गुड, आपका आंसर एकदम सही है। प्रमोद यार तुमने हॉकी दे दिया, हॉकी गलत है भाई आंसर, ठीक है, बैडमिंटन फेडरेशन ने किया है। तो अभी क्वेश्चन और है, भागिएगा नहीं कहीं, अभी अभी और क्वेश्चन है। ये केवल मैं आपको बता दूं कि करंट अफेयर की क्लास अब मेरी बाईस जुलाई से होगी। कौन से चैनल पर? UPSC and state PSC exam पर, Adda247 पर रोज सुबह आठ बजे मेरे साथ जुड़िएगा, ठीक है। बुधवार से होगी, बाईस जुलाई से, यानी परसों से शुरू होगी। कल रात में मैं आपसे यहीं इसी चैनल पर मिलूंगा, ठीक है। चलो भाई आ जाओ, बढ़िया से क्वेश्चन एक आ गया आपके सामने, इंटरनेशनल न्यूज से रिलेटेड है। Where is the fifth BIMSTEC summit proposed in September two zero two zero? सितंबर दो हज़ार बीस में पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहां पर प्रस्तावित है? बताओ भाई, बोलो भैया। देखो बिम्स, बिम्स्टेक में सात कंट्री है, बांग्लादेश है, भूटान है, इंडिया है, नेपाल है, म्यांमार है, थाईलैंड है और श्रीलंका है। ये सात कंट्री बिम्स्टेक में आती हैं, ठीक है। ठीक है रोहित, बताओ भाई, ये सात कंट्री हैं जो आपकी बिम्स्टेक में आती हैं। इंडिया हो गया, श्रीलंका हो गया, म्यांमार हो गया, थाईलैंड हो गया, ये सात कंट्री है बिम्स्टेक में आती हैं। बिम्स्टेक का जो हेडक्वार्टर है वो ढाका में है। कहाँ पे हेडक्वार्टर इसका? ढाका में है।
ढाका में है। और इसका फाउंडेशन कब हुआ था? अगर इसके फाउंडेशन की बात करें तो इसका फाउंडेशन हुआ था 6 जून 1997 में, आई थिंक हुआ था 6 जून 1997 में, ठीक है। सी आंसर दे रहे हैं म्यांमार में, ठीक है। और ये ऑर्गेनाइजेशन क्यों बनी थी? मल्टी सेक्टोरियल कम्युनिकेशन के लिए बनी थी आपस में, और इकोनॉमी कॉपरेशन के लिए बनी हुई है, ठीक है। बिम्स्टेक कंट्री, और बेसिकली ये बे ऑफ बंगाल से जुड़ी हुई हैं, जितने भी कंट्री है बे ऑफ बंगाल से जुड़े हुए हैं। देखो यहाँ पर म्यांमार पड़ता है, ठीक है, ये भी देखो इंडिया पड़ता है यहाँ पर, ठीक। यहाँ पर श्रीलंका पड़ता है, बे ऑफ बंगाल के एंड में श्रीलंका भी है, बे ऑफ बंगाल से जुड़ा हुआ है। भूटान और नेपाल भी बे ऑफ बंगाल से बहुत करीब है, क्योंकि इनका जितना ट्रेड होता है, भूटान और नेपाल का सारा ट्रेड जो होता है बे ऑफ बंगाल में कलकत्ता से ही होता है, ठीक है। और बांग्लादेश भी बे ऑफ बंगाल पर है, थाईलैंड भी इसमें जो है बे ऑफ बंगाल पे आता है, श्रीलंका भी बे ऑफ बंगाल पे है, ठीक है। तो इसलिए 1999 में म्यांमार ऐड हुआ था, बिल्कुल सही है। तो बी आंसर दिया है श्रीलंका शिखा ने, ठीक है। प्रमोद ने भी बी आंसर दिया है, शिखा ने भी, रोहित ने भी आंसर नहीं दिया है, ठीक है। बी आंसर बिल्कुल सही है, श्रीलंका में ये प्रपोज्ड है, ठीक है। चलो नेक्स्ट आ जाओ question. Where has the recently concluded 64th session of the United Nations Commission on the Status of Women? अभी हाल ही में महिलाओं की स्थिति पर संयुक्त राष्ट्र आयोग ने 64वें सत्र का आयोजन कहां पर किया? न्यूयॉर्क में किया, सिडनी में किया, जोहान्सबर्ग में किया, दुबई में किया है? बताओ भाई। अभी हाल ही में महिलाओं की स्थिति पर संयुक्त राष्ट्र आयोग के 64वें सत्र का आयोजन कहां संपन्न हुआ है? न्यूयॉर्क है, सिडनी है, जोहान्सबर्ग है, दुबई है, कहां पर किया गया बताओ भाई। ठीक है, चलो आंसर नहीं आया, मैं ही आंसर बता दे रहा हूँ, न्यूयॉर्क में किया गया था, ठीक है। अभी हाल ही में जो संयुक्त राष्ट्र में 64वें सत्र का आयोजन है महिलाओं की स्थिति पे, यानी कि where has the recently concluded 64 session of the United Nation Commission on the status of women, women के स्टेटस पर, महिलाओं की स्थिति पर जो कमीशन हुआ होता है वो इस पे आपका कहाँ पर हुआ है? न्यूयॉर्क में हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, which is India's position in the international intellectual property index 2020, यानी इंटेलेक्चुअल बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत की स्थान कौन सा है बताओ। ये क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में आएगा जरूर। 40 है, 41 है, 43 है, 42 है, कौन सा है आंसर बताओ भाई, फटाफट बताओ इसका आंसर। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? न्यूयॉर्क हो गया, बताओ भाई क्या आंसर होगा। तो मैं आपको बता दूं, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में जो भारत का स्थान है वो 40वां है। कौन सा स्थान है? 40वां स्थान है। ये लास्ट में कुछ आसान क्वेश्चन ले आता हूं जिससे आपको मजा आने लगे, क्योंकि जो टफ क्वेश्चन है वो UPSC लेवल के हैं, स्टेट लेवल के हैं, यूपीपीसीएस या और भी पीसीएस लेवल के हैं, और अदर स्टेट रिलेटेड एग्जाम से। हालांकि वो सभी एग्जाम में काम आएंगे, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसमें काम नहीं आएंगे वो क्वेश्चन, ठीक है।
Next, which virus has been discovered in an artificial lake in Brazil that's infects amoeba? यानी ब्राजील में कृत्रिम झील में किस वायरस को खोज की गई है जो अमीबा को संक्रमित करता है? इसका नाम क्या है? यारा वायरस, नोमेरे वायरस, इबोला वायरस या नोमेडिक वायरस? बताओ भाई। ब्राजील में ढूंढा गया अभी एक वायरस जो कृत्रिम झील में मिला है और जो अमीबा को संक्रमित कर देता है, उस, उसका नाम क्या है? यारा वायरस, नोमेरा वायरस, इबोला वायरस या नोमोडिक वायरस? बताओ भाई। 40 हो गया शिखा, ओके ठीक है, आपका 40 सही है। प्रमोद ने भी 40 दिया हुआ है। हिमांशु थोड़ा सा आपका गलत हुआ। सस्मिता आपका भी थोड़ा सा रॉन्ग है, ठीक है। तो रोहित ने इस पे इबोला आंसर दिया है। तो पहले बता दें इबोला गलत है भाई, इबोला सुना हुआ था इसलिए जानबूझ के मैंने इबोला यहाँ लगाया हुआ था। इबोला वायरस इबोला रिवर पर मिला था, इबोला जो वहाँ पे रिवर है वहां पर मिला था। ये च-, ये भी जो है वो चमगादड़ों से होने वाला रोग है इबोला वायरस, ठीक है। आपको बता दें कि, अ, जो वैम्पायर से चमगादड़ है इनको खाने में चाइना और अफ्रीका के कंट्री बहुत ज़्यादा खाया जाता है वहाँ पर, और सबसे ज़्यादा वायरस इन्हीं से पैदा होता है वैम्पायर से, ठीक है। ठीक है रोहित, इसका, इसका जो आंसर है यारा वायरस है, ठीक है। यारा वायरस जो है वो इसका आंसर है, ठीक है। तो आज के लिए last question, recently which global organisation has started the 1 trillion trees initiative to convert 1 trillion trees by the year 2030। हाल ही में किस वैश्विक संगठन ने, देखो इसके आंसर में लगाना भूल गया, यहाँ आंसर गलत हो गया यार, छोड़ दो इस क्वेश्चन को, छोड़ दो, रहने दो इस क्वेश्चन को, रहने दीजिए। ये क्वेश्चन में मैं, अ, आंसर्स लगाना भूल गया कि कौन-कौन से आंसर हैं इसमें, छोड़ दीजिए इस क्वेश्चन को, ठीक है गाइज। ये क्वेश्चन मैं कल सही करके ले आऊंगा। इस क्वेश्चन में मैं इसके आंसर्स लगाना भूल गया, यहाँ पर नंबर्स लगाना भूल गया, ये पुराने क्वेश्चंस का आंसर लगे रह गए, ठीक है। 1 ट्रिलियन ट्रीज इनिशिएटिव किसने किया? चलो इस क्वेश्चन को एक काम करो यार, इस क्वेश्चन को आप जो है ना होमवर्क में अपने लिख लो, ये क्वेश्चन आपके होमवर्क में हो गया, कल इसका आंसर हमको बताना सब लोग, ठीक है। ये, ये तो सब गलत है, इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। ये क्वेश्चन है, recently which global organisation has started the 1 trillion trees initiative. हाल ही में किस वैश्विक संगठन ने वर्ष 2030 तक 1 ट्रिलियन पेड़ों के संरक्षण हेतु 1 ट्रिलियन ट्रीज इनिशिएटिव शुरू किया? ये एक प्रोग्राम शुरू किया कि, कि 2030 तक 1 ट्रिलियन पेड़ लगा दिए जाएंगे, ठीक है भाई। बात समझ में आई नहीं आई? तो इस क्वेश्चन को कल बताना, ये आपका होमवर्क है भाई, कल मेरे साथ जुड़ना रात में, तब मुझे इस क्वेश्चन का आंसर जरूर बताना भाई, ठीक है, कि किसने ये ठाना है कि 2030 तक 1 ट्रिलियन पेड़ लगा दिए जाएंगे और इनका इनिशिएटिव शुरू कर दिया गया है, ठीक है guys. So, uh, guys thank you so much everyone, आप सब साथ में जुड़े। लेकिन बस एक चीज़ मैं आपको दिखा दूं, बिहार पीसीएस झारखंड पीसीएस इसका बैच 27 तारीख से शुरू होने वाला है, जिनको भी रिक्वायरमेंट हो बैच जरूर लें। तो गाइज आप हमारे साथ जुड़े, इतनी देर आपने ये देखा समझा चीज़ों को, आप लगातार जुड़े रहो। वेडनेसडे से 8 बजे मेरे साथ जुड़ना मत भूलिएगा, ठीक है।
ये थंबनेल वाला क्या है मैं समझ नहीं पाया, मैं इसका आंसर दे दूंगा अभी आपको, ठीक है। तो आप ये समझ लो कि आप अगर UPSC की या State PSC या अदर स्टेट लेवल किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो रोज सुबह बुधवार से 8 बजे मेरे साथ स्टेट UPSC और State PSC चैनल पर जुड़िएगा। टॉप क्लास के सेशंस वहां पर हो गए, टॉप लेवल के फैकल्टीज जुड़े हैं उस चैनल पर, और वेडनेसडे से बेहतरीन शेड्यूल आपको मिलेगा, तो आप सभी वहां पर जुड़िएगा जरूर हमारे साथ एक बार, ठीक है। तो गाइज अपना ख्याल रखिए, कोरोना वायरस बहुत तेजी से इंडिया में बढ़ रहा है, कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन बहुत खराब है। आज एम्स ने भी कह दिया कि इंडिया में कम्युनिटी ट्रांसमिशन शुरू हो गया है, तो घर से तभी बाहर निकले जब जरूरत हो। अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए, और आपके घर में जो बुजुर्ग हैं, खासतौर से 60 साल के ऊपर के जितने लोग हैं, दादा दादी, नाना नानी, इन सब का विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि बैडली इफेक्ट होते हैं कोरोना वायरस से ये सभी। सबका ख्याल रखिए, गॉड से प्रे करते रहिए, thank you बोलते रहिए। तो गाइज गुड नाइट एवरीवन, जय हिंद, जय भारत। सेशन सही लगा हो तो लाइक और कमेंट जरूर करना। Thank you so much everyone, thank you so much.